Hello friends, Jagruti's veg food में आपका स्वागत है और मैं हूँ जागृति भट्ट। आज हम बनाएँगे हरे चने का वड़ा, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे ये है इसके इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पे हम हरे चने, हरी मिर्च और अदरक को हम हाफ क्रश कर लेंगे और बाकी के मसाले एकदम बारीक हम चॉप कर लेंगे। तो आइए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बड़ा सा बाउल लेंगे, उसमें हम जो हमने चना वगैरह क्रश करके लिया है वो ले लेंगे। और यहाँ पे धनिया पत्ते, पुदीने के पत्ते और लहसुन हमने बारीक चॉप किया है वो ले लेंगे। प्याज हमने बारीक चॉप कर लिया है, जितना हो सके उतना बारीक चॉप करें फ्रेंड्स। और अभी हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, यहाँ पे चीनी डाल देंगे। और अभी हम इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे चीनी डाली है, अगर आप चीनी पसंद नहीं करते ना डालें। और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखो ये मिक्स कर लिया हमने। अभी हम इसमें डालेंगे चने का आटा। और यहाँ पे तीन बड़े चम्मच जितना चने का आटा मैंने लिया है वो डाल के अच्छे से मिक्स कर ले। और ज़रूरत के हिसाब से एकदम थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाले फ्रेंड्स। तो देखो इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए हमें, आप वीडियो में देख रहे हैं बिल्कुल उसी तरह की। और अभी हमारा तेल अच्छा गर्म हो चुका है, तो अभी हम इसमें बिल्कुल हम पकौड़े बनाते हैं उसी तरह से हम डाल के पकौड़े तैयार कर लेंगे। तो एक बार में जितना हो सके उतना डालें। तो इस तरह से सारे बेटर से हम पकौड़े पहले तैयार कर लेंगे, फिर हम इसके वड़े बनाएंगे। तो गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखें फ्रेंड्स। तो देखो ये पकौड़े हमारे बिल्कुल रेडी हो गए। अभी हम इसे निकाल लेंगे। तो अभी निकालने के बाद थोड़ा सा ठंडा होने दिया हमने और अभी इसे इसे दबा के इस तरह से इसे दबा देंगे ताकि अच्छे अंदर जो थोड़े बहुत कच्चे रह गए वो भी पक जाएंगे फ्रेंड्स। तो अभी मीडियम हाई फ्लेम पर इसे हम फिर से फ्राई कर लेंगे। थोड़े क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई करें। तो देखो ये वड़े हमारे बिल्कुल रेडी हैं। इसे आप चाय के साथ, चटनी के साथ, कोई भी सॉस के साथ सर्व करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो फ्रेंड्स बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ Jagruti's veg food पर शेयर करें। बताएं कैसी लगी आपको रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.